अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Chukka Ambada ki Bhaji Gosht। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करेंगे। तो इसके लिए लेंगे हम, ये है अम्बाड़े की भाजी के छः कट्टे और ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे हम चुक्के की भाजी, यानी कि बारह कट्टे हम चुक्के की भाजी के लेंगे और छः कट्टे अम्बाड़े की भाजी के। तो ये दोनों को भी अब हम अलग-अलग काट कर रख लेंगे और इसके बाद में दोनों को भी सेपरेट अच्छे से धोकर रख लेंगे, यानी कि दोनों को भी बिल्कुल अलग-अलग धोकर रख लेंगे। और इसके बाद में अम्बाड़े की भाजी हम एक भगोने के अंदर ऐड कर लेंगे और इसके अंदर थोड़ा सा पानी ऐड करके अम्बाड़े की भाजी को गला लेंगे। सिर्फ पाँच मिनट के लिए मीडियम हीट पे गला लेंगे, एक कप पानी ऐड करके। और इसके बाद में फ्लेम ऑफ कर लेंगे और इसको अच्छे से मैश कर लेंगे या तो फिर इसका पेस्ट बना लेंगे। अम्बाड़े की भाजी का पेस्ट बिल्कुल रेडी है। ये देखिए, इसको अच्छे से मैश कर लेना है या तो फिर ग्राइंड भी कर ले सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी पे डिपेंड करता। अब हम एक प्रेशर कुकर में मटन ऐड कर लेंगे। 400 ग्राम मटन है ये। और इसके अंदर ऐड करेंगे छः मीडियम साइज़ के प्याज, तीन टमाटर मीडियम साइज़ के काट के ऐड कर लेंगे और चार हरी मिर्ची। चुक्के की भाजी को भी अच्छे से धोकर प्रेशर कुकर में ऐड कर लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे दो टीस्पून, हल्दी पाउडर आधा टीस्पून, नमक दो टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर दो टीस्पून। तो मिर्च नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते। एक कप कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे, एक कप पानी ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। अब अच्छे से मिला लेने के बाद में अब हम इसको प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर फ्लेम ऑन करके इसको प्रेशर कुक होने के लिए रख देंगे। हाई हीट पे पकाएंगे आठ से दस सीटी होने तक। आठ से दस सीटी हो जाने के बाद में हम इसका प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेंगे, फ्लेम ऑफ कर लेके। प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लेने के बाद में हम इसके अंदर थोड़ा सा कोतमीर और हरी मिर्ची ऐड कर लेंगे। अम्बाड़े की भाजी ऐड कर लेंगे, अच्छे से भून लेंगे पाँच मिनट के लिए मीडियम हीट पे।
पाँच मिनट तक अच्छे से भून लेने के बाद में अब हम इसको ढक्कन से कवर कर देंगे और इसको लो हीट पे दम पे रख देंगे। ऑयल जो है अच्छे से सेपरेट हो जाएगा अगर इस तरह से हम लो हीट पे रख देंगे तो। पाँच मिनट तक अच्छे से दम होने के बाद में अब ये सालन बिल्कुल रेडी है। अब हम फ्लेम ऑफ़ कर लेंगे। तो आप लोग इसको सर्व कर सकते प्लेन राइस और रोटी के साथ में। तो आप लोग भी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए, क्विक और आसान रेसिपी है। और अगर ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।